Radhe Radhe my YouTube family, welcome है आप सभी का मेरे newvlog में। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में ये जानेंगे कि राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है, कब राखी बांधना है और कब मतलब नहीं बांधना है, कब भद्रा काल है। तो आज इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको सब मिलेगी। तो आप लोग बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और भी बेल आइकन के साथ, जिससे कि मेरे आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मेरी वीडियो जो है आप तक पहुंच सके। तो आप लोग लाइक करिएगा, शेयर भी करिएगा और कमेंट भी ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और ये जानते हैं कि कब राखी बांधना है, कब नहीं बांधना है। तो रक्षाबंधन का जो त्यौहार है, सावन माह में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। और रक्षाबंधन के त्यौहार के दिन जो ये राखी जब बांधी जाती है तो भद्रा का मतलब बहुत मतलब ध्यान रखा जाता है। भद्रा काल में राखी नहीं बांधी जाती है, तो भद्रा काल में जो है राखी नहीं बांधनी चाहिए, क्योंकि भद्रा काल में राखी बांधना जो अशुभ माना जाता है, तो इसका विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। और इस साल भद्रा कब लग रहा है, तो इस बार जो है भद्रा का जो टाइम है वो सुबह पाँच बज के तिरपन मिनट से लेकर के दोपहर के डेढ़ बजे तक है। तो इस काल में मतलब आप राखी नहीं बांध सकते हैं। और जो राखी बांधने का शुभ मुहूर्त है वो दोपहर के डेढ़ बजे से लेकर के रात के नौ बज के छः सात मिनट तक है। तो आप मतलब अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिए कि भद्रा काल में जो है राखी ना बांधिए, आप शुभ मुहूर्त में राखी बांधिए। तो ये जो रक्षाबंधन का त्यौहार है ये भाई बहन के बीच प्रेम का त्यौहार है, प्यार का त्यौहार है। हर बहनें अपनी भाई के लिए दीर्घायु की कामना करती हैं, उनके सफल जीवन के लिए कामना करती हैं। तो वो विशेष ध्यान रखें कि भद्रा काल में जो है राखी ना बांधें। मतलब हाँ, बहुत इमरजेंसी है, क्या है कि आपको कहीं जाना है तो आप देख सकते हैं। मतलब जहाँ तक आपको कोशिश करनी चाहिए कि भद्रा काल में आप राखी ना बांधें, शुभ मुहूर्त में ही राखी बांधें। तो आपको मेरी इस वीडियो में ये पता चल गया कि राखी बांधने का जो शुभ मुहूर्त है वो क्या है, और भद्रा काल का भी समय मैंने आपको बता दिया। और रक्षाबंधन का त्यौहार ऐसा त्यौहार है कि हर बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनके लिए कामना करती हैं, भाई के लिए कि उनकी आयु जो है दीर्घायु हो, वो अपने जीवन में हर तरह की तरक्की पाएँ, खुशियाँ पाएँ, कामयाब हों, उनके जीवन में हर तरह की कामयाबी मिले। हर बहनें अपने भाई के लिए यही कामना करती हैं।
तो वैसे जो है ये राखी का जो त्यौहार है, जब राखी बांधना चाहिए तो बिना खाए पिए ही बांधना चाहिए, लेकिन बहुत लोग हैं नहीं भूखे रह पाते हैं तो वो मतलब देख सकते हैं, कुछ खा पी के फलाहार करके राखी बांध सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप भूखे रह के मतलब राखी बांधते तो ज़्यादा अच्छा है। और इस दिन तो मिठाई ढेर सारे पकवान अच्छे अच्छे बनते हैं, अच्छे से लोग खुशियाँ मनाते हैं। तो रक्षाबंधन का त्यौहार बहुत ही अच्छा त्यौहार होता है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर भी करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा। आपसे मिलते हैं एक और नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for watching.